Dear students, today we will start a new chapter triangles. कल इसकी पीपीटी हमने आप लोगों को दिया था नोट करने के लिए और समझाया भी था, ठीक है। तो इस में एक बार मैं फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ कि इस चैप्टर में हमको क्या पढ़ना है। एक एस ए एस कॉन्ग्रुएंस है जो कल हमने बताया था, इसको आपको याद करना है। एस एस कॉन्ग्रुएंस को ये भी याद करना है। आर एच एस कॉन्ग्रुएंस को इसको भी याद करना है। और जो दो थ्योरम है, the angles opposite to equal sides of a triangle are equal, and the दूसरा जो थ्योरम है, the sides opposite to equal angles of a triangle are equal. तो इस बार के जो सिलेबस में है केवल आपको एक ही थ्योरम ही प्रूव करना है कि the angles opposite to equal sides of a triangle are equal. और जो दूसरा है इसका कन्वर्स पार्ट है, इसको आपको केवल याद करना है, प्रूव नहीं करना है, ठीक है। तो इस पूरे चैप्टर में ट्रायंगल्स पर केवल एक थ्योरम की प्रूविंग है और वह है the angles opposite to equal sides of an isosceles triangle are equal. हमने आइसोसेलेस ट्रायंगल आपके बुक में दिया है, तो आइसोसेलेस ट्रायंगल कह सकते हैं कि किसी साइड की जब दो साइड बराबर होंगी, किसी ट्रायंगल की जब दो साइड बराबर होंगी तो वो आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, अंडरस्टूड है, ठीक है। अब देखते हैं इसको एक बार। ये फिगर बना है, एक ट्रायंगल है ए बी सी। अभी आप डी को भूल जाए, डी के बारे में मत सोचिए। इस क्वेश्चन में केवल ट्रायंगल दिया है ए बी सी, जिसमें ए बी की लंबाई जो है ए सी की लंबाई के बराबर है। थ्योरम का स्टेटमेंट ध्यान से देखिए, लिखा है आपको प्रूव करना है angles opposite to equal sides of a triangle. एक ट्रायंगल है उसके इक्वल साइड है, तो एक साइड ए बी एक ए सी है, इक्वल साइड है, यानी ए बी ए सी दोनों जब बराबर है तो आपको पर, प्रूव करना है कि जो इनके अपोजिट एंगल हो, यानी ए सी के अपोजिट एंगल क्या है बी, और ए बी के अपोजिट एंगल क्या है सी, तो एंगल बी और सी भी आपस में बराबर होंगे, यही आपको प्रूव करना है। तो इस फिगर को एक बार फिर से देखिए ध्यान से, ये ट्रायंगल है एक ए बी सी और इसमें आपको प्रूव करना है एंगल बी एंगल सी के बराबर होगा, ठीक है। इसकी हम प्रूविंग देखते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, एक हम कंस्ट्रक्शन करते हैं। क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे, एक हम ए डी जो है परपेंडिकुलर ड्रा कर देंगे बी सी लाइन पर। जो बी सी लाइन है उस पर हम एक ए डी जो है परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे इस तरीके से कि वह एंगल ए का बाइसेक्टर हो, यानी एंगल ए को दो बराबर भागों में बांटने वाला एक लाइन ड्रा कर देंगे बी सी पर, जो पहुंच जाएगा डी पॉइंट पर। ये इतना कंस्ट्रक्शन है आपका, ठीक है। ट्रायंगल क्या था हमारे पास ए बी सी, जिसमें ए बी और ए सी बराबर है और हमको प्रूव करना है एंगल बी एंगल सी के बराबर होगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, एक एंगल ए का बाइसेक्टर खींचते हैं किस पर, बी सी पर, जो पॉइंट डी है, ठीक है। अब प्रूफ देखते हैं, लिखेंगे इसी तरीके, बिल्कुल इसी तरीके से लिखेंगे।
We are given an isosceles triangle ABC in which AB equal to AC. We need to prove that angle B is equal to angle C. Let us draw the bisector of angle A and let D be the point of intersection, intersection of this bisector of angle A and BC. यानी जो हम एंगल ए का बाइसेक्टर BC पर जाएगा वो डी पॉइंट पर मिलेगा, ये हमने मान लिया। अब देखिए जरा try in triangle B A D, यहाँ ध्यान से देखिए ट्राइंगल क्या है, बी ए डी, और एक ये ट्राइंगल क्या है, ए सी डी। इन दोनों ट्राइंगल में देखते हैं हम तो A B equal to A C, क्योंकि A B equal to A C क्या है, दिया गया है, तो A B equal to A C, और angle B A D equal to angle C A D, angle B A D equal to angle C A D, क्योंकि इसका बाइसेक्टर है तो दो एंगल बराबर होंगे, और A D equal to A D, A D दोनों में कॉमन है। तो अब यहाँ पर एस ए एस कांग्रुएंस जो रूल है उसको हम उपयोग करेंगे, तो angle B A D congruent हो जाएगा एंगल सी ए डी की, इधर वाला एंगल बी ए डी जो है ये कांग्रुएंट हो जाएगा इधर आधा हिस्सा जो है एंगल सी ए डी के। इसका मतलब ये हो जाएगा कि जो एंगल ए बी डी है वो बराबर होगा angle A C D C, ये एंगल ए बी डी बराबर होगा angle A C D. Since they are corresponding angles of congruent triangle, so angle B is equal to angle C. इस प्रकार ये प्रूव हो गया। Thanks, that's all for.